भाला, डमरू, अमृत का बर्तन है। मूर्ति को चांदी की ढाल में ढका और स्थापित किया गया है। बेहद ही पुराना मंदिर है और हर रोज बड़ी संख्या में लोग, श्रद्धालु यहाँ पूजा अर्चना करने आते हैं। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का तेलंगाना दौरा का आज दूसरा दिन है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संगारेड्डी में 6,800 करोड़ रुपए की विकास परियोजनाएं की आज शुरुआत करने वाले हैं, उनका लोकार्पण और शिलान्यास करने वाले हैं। प्रधानमंत्री कल आदिलाबाद पहुंचे थे, जहां प्रधानमंत्री ने छप्पन हजार करोड़ रुपए की विकास परियोजनाएं राष्ट्र को समर्पित करी। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तेलंगाना दौरे का आज दूसरा दिन है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुरुआत की है अपने दिन की श्री उज्जैनी महाकाली मंदिर में पूजा अर्चना के साथ। और यहाँ तस्वीरों के जरिए आप देख रहे हैं कि वैदिक मंत्रोच्चार के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यहाँ पूजा अर्चना की है। श्री उज्जैनी महाकाली मंदिर द्रविड़ मंदिर स्थापत्य शैली और पैटर्न के अनुसार बनाया गया है। मंदिर परिसर में कई देवी देवताओं के छोटे-छोटे मंदिर से ये मंदिर जो है सुसज्जित है और मंदिर की जो मीनार है और दीवारें हैं उस पर महाकाव्य कहानियां उकेरी गई हैं। इस मंदिर में लकड़ी और विशेष पत्थरों से बनी देवी देवताओं की मूर्ति है। इस मंदिर में कुछ विशेष और अनोखे त्योहार भी मनाए जाते हैं, जिसमें खास है आषाढ़ महीने के पहले रविवार को घटोत्सवम, कोलोपू पोथाराजू बाली और अम्मावरी जतारा और सगनम पुट्टा की अवधि के दौरान रंगम। साथ ही मनाया जाता है बोनालू त्योहार, जहां बड़ी संख्या में श्रद्धालु और लोग यहां आते हैं और इस विशेष मंदिर में पूजा अर्चना करते हैं। ये महत्वपूर्ण मंदिर पर्यटन और तीर्थ स्थल के रूप में भी लोकप्रिय है। और आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तेलंगाना के सिकंदराबाद पहुंचे हैं, जहां उन्होंने श्री उज्जैनी महाकाली मंदिर में पूजा अर्चना की है। इस मंदिर का इतिहास 200 साल से भी ज्यादा पुराना है। आपको बताएं कि सिकंदराबाद के इस मंदिर की कहानी 1813 में मिलती है, जब इस क्षेत्र में एक सैन्य बटालियन का उज्जैन को उसको स्थानांतरित कर दिया गया था और उस दौरान तो प्रधानमंत्री का तेलंगाना दौरा बेहद ही महत्वपूर्ण। आज प्रधानमंत्री कई विकास परियोजना।